मैं रवी पतिल स्पेस्टेक इंटर्प्राइजेस से आज यह मैं आपको व्यू करने जा रहा था पीटी 3124 के टीवियस का मशीन है पीटी 3124 के मसीन अपन ने आन किया सिंपल यह प्रेस करने से आपका मशीन आन हो जाएगा पीटी 3124 के का फुल फॉर्म जो है पीटी पॉस टर्मिनल 3 3 इंच का प्रिंटर 120 होट कीस 4 लाइन डिस्प्ले पीटी 3124 के इसमें आप आइटम फीड कर सकते हैं 3 इंच का प्रिंटर और 40,000 आइटम आप इसमें फीड कर सकते हैं 99 डिपार्टमेंट में उसको डिवाइड कर सकते हैं अब जैसे अपने को पहले आइटम फीड करेंगे होट कीस फीड करेंगे और हेडिंग फीड करेंगे आइटम फीड करने के लिए अपने को 00PLU करना है बारकोड आया कोड नमबर 1 डाला एंटर किया यहीं पर आप नेम डाल सकते हैं जो आपका ये कीज है इससे आप नेम डाल सकते हैं जैसे सपोज अपने को समोसा लिखना है तो स अगर आपको कैप्स में लिखना है पहले अपने ये मिटा दिया इसको डिसकाउंट से मिटता जाएगा फंक्शन वाला बटन प्रेस किया और स मोसा ऐसे अपने लिख लिया सपोज कुछ भी गलत हो जाया या स्पेस देना है तो यहां से स्पेस दे सकते हैं इससे आप कमि अगर आपको होटकीज डिफाइन करनी है होटकीज डिफाइन करने के लिए क्योंकि उसमें 120 होटकीज है होटकीज डिफाइन करने के लिए फंक्शन वाले बटन में जाएंगे डाउन रो की करके यहीं पे आपको होटकी सेट में जाना है एंटर किया होटकी नंबर ये प् function से होगा function किया enter करके यहीं पर आपको एक option मिलता है heading का set head message set head message में enter किया एक से 5 line में आप कुछ भी लिख सकते हैं first line में लिखना है तो first किया enter किया अभी अपने को suppose मतुरा वाला लिखना है तो मतुरा वाले के लिए bold करना है तो quantity किया M किया then quantity किया A किया quantity किया T किया H किया U किया R किया A किया W किया A किया L किया A किया ऐसे करके आपने मतुरा वाला लिख लिए और यह bold में हो गया मतुरा वाला ऐसे करके second line third line fourth line fifth line में आप कुछ भी लिख सकते हैं उपर की 5 लाइन, हेडिंग की 5 लाइन, फुटर की 2 लाइन, आप फुटर में भी 2 लाइन में लिख सकते हैं, लेकिन आपको GST नमबर वगरा कुछ आपको फीड करना है, तो आप GST वगरा फीड कर सकते हैं, बिलिंग के लिए क्या प्रोसीजर है सर, जैसे सपोस समोशा एक नमबर का है, आपको 5 समोशे देने हैं, तो आप करेंगे 5, then into, then item का code और PLU, अगर आपको होट की से बिल करना है, तो 1 PLU ना करके डारेक्ट आप होट की वाला बटन प्रेस करेंगे, तो आपका यह यहाँ पर शो हो जाएगा, चार लाइन का डिस्पले मैंने बताया था, तो आइटम आप करते जाएगे, तो यह समोशा ऐसे करके यह आपका बढ़ता जाएगा, एंटर करेंगे, तो आपका बिल फाइनल हो जाएगा, बिल जो फाइनल हुआ, उसमें आपका यह heading आ गया, then date आएगा, time आएगा, बिल लंबर आएगा, आइटम का नेम, कित्ता quantity, कित्ते रुपय का final बिल आ जाएगा, इस मशीन में रिपोर्ट्स आपको मिलेंगी, रिपोर्ट्स जो मिलेंगी, दो तरीके की रिपोर्ट है, एक X रिपोर्ट में जेराउक्स कॉपी रिपोर्ट, फोटो कॉपी रिपोर् पी यलियो मिन्स आइटम वाइज सेल रिपोर्ट, ऐसा करके आपको मिलता जाएगा, सेम ऐसा Z में भी आपको मिलेगा, अपन अगर रिपोर्ट्स पार्ट समझें, तो कैंसल किया, यह क्लर्क वाला बटन है, जो है आपका मीनू का काम करता है, यह अपन X में गए या Z गए Z में आपने एंटर किया, डेली, डेली मिन्स टोटल सेल रिपोर्ट, यह आपका अभी, आपका टोटल सेल रिपोर्ट प्रिंट हो गया कि माइन्स आपका 164 रुपया हुआ, अब इसमें आपको item-wise देल निकालना है, तो item-wise सेल भी हम लोग निकाल सकते हैं, item-wise सेल के पूरी के पूरी मिल जाएगी मेंस आपने सबेरे से शाम तक कितने आइटम बेचे हैं और टोटल सेल आपका क्या रहा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें आपकी कोई क्वेरी रहती है आप हमें पोस्ट करेंगे तो हम लोग आपको बता देंगे कि कौ और इंडिया भी supply करते हैं हमारा रेंज जो है बार कोडिंग का solution है बार कोड अन पॉस सोलूशन यह आपका बार कोड पिंटर थर्मल पिंटर बार कोड स्केनर देन आपका यह टेबल टॉप स्केनर देन इसकी स्टेशनरी हो गई कि नोटकाउंटिंग मशीन हो गई कैस्ट दॉर इसमें कट्र इंडर भी इसमें लग जाता है इसकी ज़ोटी उख गए टोकन डिस्प्ले हो गयां लिसमेह आपका जो कैस कांटर होता है कांटर मेंगेस का डॉर वह भी I Based पैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और आपकी जो भी क्वेरीज हो या जो सजेशन हो सजेशन भी हमें दीजिए ताकि हम लोग अपने को इंप्रूव कर पाएं कि और बेस्टू बेस्ट हम लोग क्या आप लोगों के लिए कर पाते हैं धर्नेवाद